नमस्ते, The Lallantop के पते पर आ चुके हैं आप। मेरा नाम है अभिषेक। आज हम आपके सामने कोई ब्रेकिंग न्यूज़ लेकर नहीं आए हैं। आज हम आपके सामने आए हैं एक किस्सा लेकर। किस्सा जिसमें उन्नीस सौ तिरानवे का साल है, मुंबई शहर है, एक किंग है और किस्से में है मुंबई के पूर्व पुलिस कमिश्नर Rakesh Maria. बारह मार्च उन्नीस सौ तिरानवे का दिन था। मुंबई शहर, दिन के डेढ़ बजे का वक्त, शहर में मार्च की दोपहरी वाला ही सन्नाटा पसरा था। सब अपने अपने काम में मशगूल। फिर इसी दिन तीन बजकर चालीस मिनट का वक्त है। इन दो घंटे दस मिनट में मुंबई अपने सबसे खौफनाक दिनों में से एक का सामना कर चुकी थी। शहर में बारह सीरियल बम ब्लास्ट हुए थे, दस से पंद्रह मिनट के अंतर में, एक के बाद एक लगातार ब्लास्ट। होटल से लेकर प्लाजा सिनेमा तक, बाजार से लेकर स्टॉक एक्सचेंज तक ब्लास्ट। हर तरफ खून, मांस के लोथड़े, चीख पुकार से पटी सड़कें। हर गुजरते मिनट के साथ मरने वालों की संख्या बढ़ रही थी। पूरी माया नगरी के हाथ पांव फूल चुके थे। ऐसे हादसों के बाद सबसे पहली और सबसे बड़ी जिम्मेदारी हो जाती है शहर का ट्रैफिक और क्राउड मैनेजमेंट। सड़कें खाली कराना, लोगों को समझाना बुझाना, भीड़ को हटाना। और उस रोज़ ये जिम्मेदारी थी उस वक्त के D C P traffic Rakesh Maria पर। Rakesh Maria को ब्लास्ट की पहली खबर डेढ़ बजे मिली। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की पार्किंग में ब्लास्ट। कोई कुछ समझ पाता, कहीं पहुंच पाता, इससे पहले दूसरा ब्लास्ट काठ बाजार में, तीसरा ब्लास्ट शिवसेना भवन के पास। मारिया अपनी टीम के साथ राम गणेश गडकरी चौक पहुंचे, जहां शिवसेना भवन था। मारिया किसी भी ब्लास्ट स्पॉट पर पहुंचने वाले पहले डीसीपी लेवल ऑफिसर थे। जहां उन्होंने सबसे पहला काम किया भीड़ से बात करना, उन्हें समझाना। Rakesh Maria ने भीड़ से कहा, अगर आप लोग ऐसे भीड़ लगाकर यहाँ खड़े रहे, डटे रहे, जुटे रहे तो हम तो मूवमेंट ही नहीं कर पाएंगे। खुद भी शांत रहें, अपने साथ वालों को भी शांत कराएं। शहर में कई जगहों पर लगातार ब्लास्ट हो रहे हैं। हमारे बीच कम्युनल टेंशन पैदा करने की ये सोची समझी साजिश है। हमें इस साजिश में नहीं फंसना है, दंगे नहीं होने चाहिए। मारिया अपनी बात लोगों तक पहुंचाने में कामयाब रहे। डर तो था, लेकिन लोगों ने आपा नहीं खोया। रात भर शहर की सड़कें खाली कराने, माहौल कुछ संभालने का काम चलता रहा। नतीजा क्या रहा? सुबह छह बजे तक मुंबई की सड़कें वापस चल पड़ी थी, वही मुंबई वाली स्पिरिट। लेकिन सबसे बड़ा टर्निंग पॉइंट अभी बाकी था। अपनी किताब let me say it now में Rakesh Maria ने लिखा है कि ब्लास्ट की अगली सुबह साढ़े छह बजे वो शहर में बंदोबस्त दुरुस्त करा रहे थे। तभी एक फोन कॉल आया। फोन किसका? फोन किंग के ऑफिस से। और यही फोन Rakesh Maria के करियर में और मुंबई ब्लास्ट की जांच में सबसे बड़ा टर्निंग पॉइंट साबित होने वाला था।
किंग यानी मुंबई के police commissioner Amarjeet Singh Samra, wireless calls और कोड लैंग्वेज में उन्हें किंग कहकर ही पुकारा जाता था। सामरा ने Rakesh Maria को फौरन मिलने बुलाया। सुबह सुबह मारिया सामरा के दफ्तर पहुंचे तो उनके साथ थे महेश नारायण सिंह, जॉइंट कमिश्नर। सामरा ने सबसे पहले मारिया से हालचाल पूछा। ब्लास्ट को लेकर जो भी जानकारियां जुटाई गई थी वो सारी Rakesh Maria के साथ साझा की। Rakesh Maria मन ही मन सोच रहे थे कि मेरा काम तो ट्रैफिक और बंदोबस्त दुरुस्त कराने का है, तो ये सब जानकारियां मुझे क्यों बताई जा रही हैं। सामरा ने अपनी बात पूरी करते हुए कहा, राकेश तुम तो जानते ही हो कि ब्लास्ट कितने सीरियस थे। इससे भी बड़ी दिक्कत यह है कि हमारे पास कोई क्लू नहीं है कि ये किसने किया, क्यों किया। ऐसे में हमला करने वाले फिर से हमला कर सकते हैं। Mumbai Police की प्रतिष्ठा दांव पर है। हमने फैसला किया है कि इस केस की इन्वेस्टिगेशन तुम करोगे। Rakesh Maria हैरान थे। तेरह मार्च उन्नीस सौ तिरानवे की तारीख को मुंबई शहर में इस, इस सीरियल बम ब्लास्ट का केस सुलझाने से बड़ी जिम्मेदारी कोई नहीं थी और ये जिम्मेदारी अब Rakesh Maria के कंधों पर थी। Rakesh Maria, जिनको मुंबई जैसे शहर में कामकाज संभाले अभी सिर्फ बाईस महीने हुए थे, बारह महीने जोनल डी सी पी के तौर पर और पिछले दस महीने डी सी पी ट्रैफिक के तौर पर, और अब वो मुंबई बम ब्लास्ट की जांच करने वाले थे। मार्च का महीना शुरू हो गया है। उन्नीस सौ तिरानवे के मार्च महीने की और भी कहानियां हम आप तक लेकर आते रहेंगे। देखते रहिए, जुड़े रहिए The Lallantop के साथ। इस पूरे किस्से के दौरान कैमरे के पीछे थे हमारे साथी राशिद। शुक्रिया।